So hello guys, welcome back. आप यूट्यूब पर सर्च कर करके थक गए होंगे कि UP TGT PGT का एग्ज़ाम कब होगा, UP TGT PGT का एग्ज़ाम कब होगा, एलटीजीआईसी का नया विज्ञापन कब आएगा, टीजीटी पीजीटी का नया विज्ञापन कब आएगा। वही लाजमी है। आप जिस परिस्थिति में रह रहे हैं ना, उन परिस्थिति को मैं भली भांति समझता हूँ, बिल्कुल भली भांति, क्योंकि जो आप पसंद झेल रहे हो ना, जो टाइम फेस कर रहे हो ना आप लोग, उस टाइम को मैं ही फेस कर रहा हूँ। ये नहीं है कि मुझे नहीं पता, मुझे सब पता है। ये समाज के ताने, रिश्तेदारों के साथ ताने, माँ बाप के ताने, ये एक ऐसी तरह से हमें डिमोटिवेट कर देती है अंदर से। हमारा मन तो ये करता है कि हाँ सब कुछ छोड़कर चले जाएं, लेकिन कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में ये बात रहती है कि हमें जीवन एक मिला है तो क्यों ना इस जीवन को सुधारा जाए। देखिए, आप जो सर्च करते हो ना UP TGT PGT एग्जाम कब होगा, देखिए आप इस चीज में बिल्कुल भी टाइम वेस्ट ना करें, ठीक है, क्योंकि ये टाइम है ना आपके लिए बहुत ही अपॉर्चुनिटी ला सकता है, बहुत ही गोल्डन चांस है आपके लिए। क्योंकि यदि आपने इस टाइम को एक बार गवा दिया तो मुझे नहीं लगता कि जो टाइम ये चला गया है कि वो टाइम फिर से लौट करके आएगा। मेरी कुछ बहनें हैं, मेरे कुछ भाई हैं जिनकी एज 29, 30, 28, 31 हो चुकी है और वे चाहते हैं कि जैसे दूसरी दुनिया के लोग खुश रहते हैं, हमारा दोस्त, पड़ोसी, ऐसे ही हम भी अपना जीवन जिए। वो आप डिजर्व भी करते हैं और ईश्वर ने चाहा तो आपको यह मौका बिल्कुल मिलेगा, लेकिन थोड़ा पेशेंस, पेशेंस तो रखना पड़ेगा। आप इतनी मेहनत करो, इतनी मेहनत कि आपका पड़ोसी भी ये ना समझ जाए कि ये कर क्या रहा है। नंबर वन, अपनी कोई भी स्ट्रेटेजी, आपका कोई भी प्लान हो, आपका कुछ भी हो, अपने ना तो पड़ोसी को बताएं, ना अपनी फैमिली को मेंबर को बताएं, सिर्फ अपने तक सीमित रखें। क्योंकि इन चीज़ों को ना तो बाहर निकालना चाहिए, क्योंकि ये चीज़ सीक्रेट होती है।
हमारे गाँव में कहते हैं कि यदि हम किसी चीज़ को बताएँ तो गाँव लोगों की हाई लग जाती है, कहीं ना कहीं वो बात भी ठीक बैठती है। देखिए, सबसे पहले आपका गोल सेट है, उस गोल पर आप फोकस करिए, बस सिर्फ फोकस करिए। मान लीजिए आपका एग्ज़ाम, चाहे आपका एग्ज़ाम फरवरी में हो, चाहे मार्च में हो, चाहे अप्रैल में हो, चाहे मई में हो, चाहे जून में हो, चाहे जुलाई में हो, चाहे लास्ट दिसंबर में हो, हाल तो आपका एग्ज़ाम इतनी दूर पहुंचेगा नहीं और ना ही इतनी जल्दी एग्ज़ाम होगा। मार्च से पहले तो एग्ज़ाम असंभव है। देखिए, जो बात कड़वी है मैं आपको कहूँगा, आप चाहे बुरा माने, चाहे रोएं, चाहे सिर पीटें, क्योंकि ये कहते हैं कि जो कड़वा इंसान होता है वो बुरा ही होता है। मैं आपको कड़ी बात बता रहा हूँ, चाहे यूट्यूब पर कितने भी सब्सक्राइबर हो, यूट्यूब पर कितने भी बड़े बड़े क्रिएटर्स हों, वो कभी ये नहीं चाहेंगे कि ये जो बंदा है ना वो हमारे यूट्यूब चैनल से जाए। उसको कहीं ना कहीं किसी भी तरीके से उसे रोकेंगे, उसे लुभाएंगे। जैसे मिठाई देते हैं ना, ना मिठाई खाइए तो वो उसका आदि बन जाता है। ऐसे ही देखिए, ये ज़िंदगी तुम्हारी है, आप अच्छे हैं, समझदार हैं, बहुत ही पढ़े लिखे हैं, आप थोड़ा अपने विवेक का यूज कीजिए। यदि आप अपने मस्तिष्क का यूज करते हो और समझते हो कि हाँ, जहाँ से मुझे जानकारी मिल रही है क्या वो मेरे लिए इफिशियंट है, क्या वो राइट है, तब विश्वास कीजिए। नहीं तो यूट्यूब पे इतनी वीडियोस हैं, इतनी वीडियोस हैं जो आपको यही कहेंगे कि हाँ आपका जो एग्ज़ाम है वो अब आ गया, लेकिन उसके पीछे कोई भी मेहनत नहीं है, कोई भी प्रूफ नहीं है। मैंने आपको अपनी वीडियो में बताया है कि जब भी कोई नोटिस जारी होता है तो सबसे पहले इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाइए और वहां जाकर चेक कीजिए कि हाँ कि क्या कोई नोटिस जारी हुआ है। जो यूट्यूबर्स कह रहे हैं कि ये नोटिस आया है, क्या वो नोटिस जारी हुआ है? वहाँ जाइए, आपके पास आज के समय में नेट है, मोबाइल है, सिंपल सर्च कर सकते हो आप। तो ऐसी जो वाहियात वीडियोस हैं, बकवास वीडियोस हैं, उन पर बिल्कुल भी ध्यान केंद्रित ना करें, क्योंकि ये जो टाइम चल रहा है ना, यदि आपने एक बार गवा दिया तो मैं भाई साहब ये कह रहा हूँ, आप रोओगे, बहुत रोओगे, और आप सोचोगे कि एक बंदा मिला था, उसने मुझे जगाया, अगर मैं उस समय पर जग जाता तो शायद मैं आज या तो लेक्चरर होता या प्रोफेसर होता या कोई गवर्नमेंट जॉब लेकर अपनी ज़िंदगी को अच्छे से बिता रहा होता। राजनीति में कुछ नहीं धरा।
वो बकवास करना, वो वीडियोस देखना, उस पॉलिटिक्स की बात करना, इनमें कुछ नहीं रखा। ना तो ये लोग आपको खाने के लिए देने वाले हैं, ना ही आपको अपने माता पिता को ताने से बचाने वाले हैं, रिश्तेदार को ताने से बचाने वाले हैं, ना ही आपको नौकरी देने वाले हैं। सिर्फ अपना भरना भरते हैं, अपना पेट भरते हैं, दुनिया जाओ भाड़ में। यदि आपको मेरी बात कड़वी लग रही है ना, तो भाई साहब मैं आपसे यही कहूँगा कि आप मुझे मुझे इग्नोर कर दो, बिल्कुल इग्नोर कर दो। यदि आपको मेरी बात अच्छी लग रही है तो मुझे सपोर्ट कर, क्योंकि मैं हर ये जानता हूँ कि हर नोटिस को, हर न्यूज़ को एक्सपोज करता हूँ। मैं देखता हूँ, परखता हूँ, समझता हूँ कि क्या ये नोटिस वास्तव में जारी हुआ है। हो सकता है कि आपके पास टाइम ना हो, लेकिन मैं बैठा हूँ, आपको एक एक चीज, एक एक नोटिस आपको बताऊंगा कि हाँ ये नोटिस सही है या ये नोटिस गलत है। बस मेरे पर मेरे एक सिद्धांत है कि मैं किसी की कही गई बातों पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं करता जब तक उसे समझ ना लूं, अच्छे से मान ना लूं, उस पर कोई रिसर्च ना कर लूं। तो आपसे मैं यही कहूँगा, देखिए चाहे आप मेरे छोटे भाई हो, चाहे मेरे बड़े भाई हो, चाहे मेरी बहन हो, देखिए आप चाहते हैं एक शिक्षक बनना, एक अच्छा शिक्षक बनना, तो आपको अपने विवेक का पूरा प्रयोग करना होगा। आपको समझना होगा कि क्या वास्तव में जो हमें न्यूज़ दिखाई जा रही है वो हमारे लिए वाकई में सही है। हमारे इन, इन नेगेटिव जो इंफॉर्मेशन आ रही है उसका इम्पैक्ट हमारे माइंड पे तो नहीं पड़ेगा। वो आपकी चॉइस है। मेरा काम है समझाने का, मेरा काम हो गया। यदि वीडियो को लाइक करना चाहते हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हो सब्सक्राइब कर देना, और वीडियो को शेयर भी कर सकते हो। Thank you for watching.